चलो दोस्तों, शुरू करते हैं Rahasyamaya Swapana Aur Vichitra Pariya। एक बहादुर राजा की कहानी है दोस्तों, ध्यान से सुनना। वह कैसे बचाता है इन परियों को। बहुत पुरानी बात है, विजयनगर राज्य पर राजा देवल राज्य करते थे। वे बहुत ही न्यायप्रिय प्रजावत्सल राजा थे। उनकी सूरवीरता के किस्से दूर दूर तक फैले हुए थे। एक दिन जब वे राजमहल में अपने शयन कक्ष में सोए हुए थे तो उन्होंने एक सपन देखा। हमें बचाओ राजन, हमारा उद्धार करो राजन, हमारी सहायता करो राजन, हमारी पुकार सुनो राजन। उनकी करुण पुकार सुनकर राजा देवल की नींद खुल गई। यह मैंने कैसा स्वप्न देखा? मुझसे सहायता मांगने वाली वे चारों सुंदरियां कौन थी? दूसरे दिन प्रातः वे धर्मगुरु जयेंद्र के पास पहुंचे। धर्मगुरु, कल रात मैंने एक विचित्र सपना देखा। उन्होंने अपने दिमाग पर लाख जोर डाला पर उन्होंने अपने स्वप्न का रहस्य समझ नहीं आया। दूसरे दिन प्रातः वे धर्मगुरु जयेंद्र के पास पहुंचे। धर्मगुरु, कल रात मैंने एक विचित्र सपना देखा। कहकर राजा देवल ने रात को देखे स्वप्न के बारे में धर्मगुरु को विस्तार से बताया। देवल के स्वप्न के बारे में जानकर धर्मगुरु जयेंद्र सोच में पड़ गए। कुछ देर तक सोचने के बाद, राजन, यह बात सच है कि चार सुंदरियां तुमसे सहायता की भीख मांग रही हैं। तुम्हें जाकर उन सुंदरियों की सहायता करनी चाहिए। लेकिन धर्मगुरु, मुझे तो यह भी नहीं पता कि वे चारों सुंदरियां कौन हैं और कहाँ रहती हैं, फिर मैं उनके पास तक कैसे पहुँच पाऊंगा? राजन, कल भोर की बेला में आप अपने घोड़े पर बैठकर राजमहल से निकलना। तब आपका घोड़ा स्वयं जिस दिशा की ओर चले तुम उसी दिशा की ओर बढ़े चले जाना। उसी दिशा में तुम्हें कहीं न कहीं वे चारों सुंदरियां अवश्य मिलेंगी। दूसरे दिन भोर की बेला में घोड़ा तो दक्षिण दिशा की ओर मुड़ गया है, अतः मुझे धर्मगुरु के निर्देशानुसार उसी दिशा की ओर जाना चाहिए। अतः देवल उसी दिशा की ओर चल पड़ा। दोपहर होते होते उसका घोड़ा दौड़ते हुए एक निर्जन वन में जा पहुंचा। पता नहीं वे चारों सुंदरियां मुझे कहाँ मिलेंगी। वन में उसका घोड़ा एक स्थान पर आकर रुक गया। सामने जल के चार पक्के जलाशय नजर आ रहे हैं। इस निर्जन वन में पक्के जलाशय, वन में इस प्रकार के जलाशय होने का क्या तात्पर्य है? वह अभी खड़ा हुआ यही सोच रहा था कि उसके पास एक ऋषि आए। राजन, किस सोच में डूबे खड़े हो? ऋषिवर, मैं इन चार जलाशयों को देखकर चकित हूँ। इस निर्जन वन में इन जलाशयों के होने का क्या तात्पर्य है? राजन, ये चारों जलाशय चतुर चतुर्कुंड के नाम से प्रसिद्ध हैं। इन जलाशयों में पवित्र जल है। बहुत दूर दूर से लोग इन जलाशयों में स्नान करने आते हैं। लेकिन ऋषिवर, इस समय तो ये चारों जलाशय सूने पड़े हैं। क्या अब इन जलाशयों में लोग स्नान करने नहीं आते? राजन, क्या आपको इन जलाशयों के बारे में बिल्कुल भी पता नहीं है? नहीं ऋषिवर। राजन, अब इन जलाशयों में कोई भी नहाने नहीं आता, क्योंकि अब ये चतुर्कुंड तीर्थ स्थल मृत्यु स्थल बन गए हैं। मैं आपकी बात का मतलब नहीं समझा ऋषिवर, जरा स्पष्ट रूप से समझाइए। तो सुनिए राजन, पिछले कुछ समय से जाने कहाँ से इन चारों कुंडों में चार मगरमच्छ आ गए हैं। जो भी तीर्थयात्री स्नान करने के लिए कुंड में उतरता है वही मगरमच्छों का आहार बन जाता है।
इसी कारण अब लोगों ने इन चतुर्कुंड जलाशयों का त्याग कर दिया है। भूल कर भी अब कोई इन कुंडों की ओर नहीं जाता। वो तो यह बात है। राजन, आप भी भूल कर इन चारों जलाशयों की ओर मत जाना। देवल को यह चेतावनी देकर ऋषि वहाँ से आगे बढ़ गया। ऋषि के जाने के बाद देवल ने सोचा, मुझे चतुर्कुंडों के पास चलकर यह तो देखना चाहिए कि ऋषि की कही बात सत्य है या नहीं। वह चलकर पहले जलाशय के पास पहुँचा। जलाशय का निर्मल जल हवा के हवा से धीरे धीरे हिल रहा था। देवल चुपचाप खड़ा जलाशय के जल को देखता रहा। एकाएक जलाशय के जल में लहरें उठने लगी। यह क्या अकस्मात ही जलाशय में लहरें क्यों उठने लगी? अगले पल एक विशालकाय व भयानक मगरमच्छ ने अपना सिर पानी से ऊपर निकाला। इसका मतलब यह है कि ऋषि ने जो कुछ भी मुझे बताया था, वह सत्य था। इन्हीं मगरमच्छों के कारण लोगों ने इन जलाशयों में स्नान करना छोड़ दिया है। क्या मगरमच्छों के उत्पात के कारण पवित्र चतुर्कुंड अप्रतिष्ठित हो जाएँगे? नहीं, मैं ऐसा कभी नहीं होने दूँगा। मैं इन मगरमच्छों को देखूँगा। और जलाशय में कूद पड़ा, छपाक। अगले पल मगरमच्छ उसे खाने के लिए उसकी ओर दौड़ पड़ा। देवल के पास आकर मगरमच्छ ने उसके पाँव पर झपट्टा मारा। आ! मगरमच्छ ने अपने जबड़ों में देवल का पाँव दबा लिया और खींचकर जलाशय के तल की ओर ले जाने लगा। मुझे शीघ्रता से कुछ करना चाहिए, वरना मगरमच्छ मुझे अपना आहार बना डालेगा। यह सोचकर देवल ने अपनी पूरी शक्ति इकट्ठी की और ऊपर की ओर उछाल भरी। उसके पैर को मुँह में दबाए मगरमच्छ भी हवा में ऊपर उठ गया। अगले ही पल धड़ाम। दूसरे पल ही मानो चमत्कार हुआ। वो यह क्या भयानक मगरमच्छ एक सुंदर स्त्री के रूप में परिवर्तित होने लगा है। कुछ ही पल बाद देवल के सामने एक अत्यंत रूपवती युवती खड़ी थी। कौन हो तुम? हे वीर पुरुष, यदि आज आप यहाँ आकर मेरा उद्धार न करते तो मैं कभी श्राप मुक्त नहीं हो पाती। लेकिन यह तो बताओ कि तुम हो कौन और मगरमच्छ कैसे बनी? राजन, मैं इंद्रलोक की अप्सरा मदालसा हूँ। एक दिन मैं अपनी तीन सखियों के साथ भ्रमण करने के उद्देश्य से पृथ्वी पर उतरी। उस दिन मौसम बहुत सुहावना था। हवा में फूलों की मादक सुगंध फैली हुई थी। हम चारों सहेलियाँ घूमती हुई इन्हीं चतुर्कुंडों के पास पहुँची। यहाँ पहुंचकर हमने एक तपस्वी को तप करते हुए देखा। उसे देखकर हमें शरारत सूझी। मैं अपनी सखियों से बोली, सखियों, क्यों ना इस तपस्वी का तप भंग किया जाए? तुम ठीक कह रही हो मदालसा, ऐसा करने में बहुत मजा आएगा। हम चारों सखियाँ मिलकर उस तपस्वी के समीप सम्मुख नाचने गाने लगी। हमारे नृत्य का उस तपस्वी पर कोई असर नहीं हुआ। तब हम और तेजी से नृत्य करने लगी। कुछ देर बाद क्रोध में कांपते हुए तपस्वी ने आँखें खोली। अप्सराओ, तुम अपने रूप के अभिमान में चूर हो रही हो और शायद तुम्हें इस बात का भी अभिमान है कि तुम कुछ भी उल्टा सीधा कार्य क्यों न करो, इंद्र तुम्हें बचा लेंगे। लेकिन आज मैं तुम्हारा यह भ्रम तोड़कर रहूँगा। मैं तुम्हें श्राप देता हूँ कि तुम चारों आज से मगरमच्छ बनकर इन चारों जलाशयों में रहोगे। तब तुम्हें पता चलेगा कि तपस्वी का तप भंग करने की क्या सजा होती है। तपस्वी का श्राप सुनकर हम चारों सखी घबरा उठी। तब मैं हाथ जोड़कर क्षमा मांगते हुए उस तपस्वी से तपस्वी से बोली, तपस्वी, हमें क्षमा करो और इतना कठोर श्राप न दो। तपस्वी का दिल बिल्कुल नहीं पसीजा। जब हम बार बार हाथ जोड़कर उनसे विनती करने लगे, अपना श्राप मैं वापस तो नहीं लेता हूँ, लेकिन इतना कर सकता हूँ कि कुछ समय तक तुम चारों को चतुर्कुंडों में मगरमच्छ बनकर ही रहना होगा। फिर एक दिन कोई वीर पुरुष आकर तुम चारों का उद्धार करेगा, तभी तुम चारों मगरमच्छ का रूप त्याग कर अपने असली रूप में आ पाओगी और तभी मेरे श्राप का असर समाप्त होगा। देवल को इतनी बात बताने के पश्चात मदालसा आगे बोली, उस दिन के बाद से मैंने अपने आप को मगरमच्छ के रूप में इस जलाशय में तैरते हुए पाया और आज आपने आकर मुझे शराब से मुक्ति मुक्त कराया है। मैं इसके लिए आपकी आभारी हूँ। मदालसा की कथा सुनकर देवल ने उससे कहा, मदालसा, तुमने और तुम्हारी सखियों ने तपस्वी का तप भंग करके बहुत बड़ी भूल की थी। अपनी इस भूल से सबक लो और फिर कभी ऐसी भूल न करना। मुझे अपनी भूल का भास हो चुका है राजन। अच्छा यह बताओ कि तुम्हारी बाकी तीन सखियाँ कहाँ हैं? राजन, मैं उनके बारे में कुछ नहीं जानती क्योंकि न जाने कितने वर्षों से मैं इस जलाशय में कैद थी। वैसे मुझे लगता है मेरी तरह मेरी अन्य सखियाँ भी बाकी जलाशयों में मगरमच्छों के रूप में रहकर शराब का फल भुगत रही होंगी। राजन, आप कृपा करके मेरी सखियों को भी शराब से मुक्ति दिलाए। तब मदालसा को साथ लेकर देवल दूसरे जलाशय के पास पहुँचा। कुछ देर बाद ही जलाशय में से एक मगरमच्छ ने बाहर मुँह निकाला। राजन, यह मेरी तरह शराबग्रस्त मेरी सखी है। मगरमच्छ तेज़ी से तैरता हुआ तट पर आया। तब देवल ने अपना हाथ जलाशय के पानी में डाला। मगरमच्छ तुरंत ही तेज़ी से देवल का हाथ पकड़ने को लप, लपका। तब देवल जलाशय में कूद पड़ा। उसने तेज़ी से तैरकर मगरमच्छ की पूंछ पकड़ ली। तत्पश्चात मगरमच्छ को हवा में कई बार घुमाकर उसने तेज़ी से उसे तट की ओर उछाल दिया। जैसे ही मगरमच्छ तट पर गिरा, तुरंत ही वहाँ एक सुंदर स्त्री के रूप में परिवर्तित हो गया। उसे देखकर मदालसा खुश होती हुई बोली तो केतकी यह तुम थी? हाँ मदालसा। दोनों सखियाँ प्रेम से गले मिली। इस तरह देवल ने एक एक करके बाकी दो अप्सराओं को भी शराब से मुक्ति दिलवाई। तत्पश्चात, राजन, मैं आपकी बहुत आभारी हूँ। आपने मुझे और मेरी सखियों को शराब से मुक्ति दिलवाई। इसके बदले में मांगो, क्या मांगते हो? जो मैं मांगूँगा, क्या वह तुम मुझे दोगी मदालसा? अवश्य आप कुछ मांगो तो सही राजन। तो सुनो मदालसा, मैं तुमसे तुम्हें माँगता हूँ। क्या? हाँ मदालसा, मैं तुमसे विवाह करना चाहता हूँ। ओ राजन, यह आप क्या मांग बैठे? मदालसा, या तो अपना दिया वचन पूरा करो या मेरी बात न मानकर वचन हारी हो जाओ। राजन, वचन हारी तो मैं नहीं होंगी, मुझे आपकी बात स्वीकार है। तो क्या मदालसा तुम हमारे साथ वापस इंद्रलोक नहीं जाओगे? कैसे जा सकती हूँ सखियों, मैं राजा देवल को वचन दे चुकी हूँ। तब तो मैं तुम्हें पृथ्वी पर ही छोड़कर जाना होगा। तब देवल और मदालसा से विदा लेकर दोनों तीनों अप्सराएँ आकाश मार्ग की ओर उड़ गई। मदालसा दुखी सी अप्सराओं को आकाश में जाते हुए देखती रही।
जब अप्सराएँ आकाश में लुप्त हो गई तो मदालसा ने ठंडी सांस खींचते हुए देवल से कहा, चलिए राजन, चलो मदालसा। जैसे वे चलने को उद्यत हुए, ऋषिवर आप यहाँ? आपने तो मुझे यहाँ आने के लिए मना किया था और स्वयं चले आए, ऐसा क्यों? राजन, मैं जानता था कि मेरे मना करने के बाद भी तुम चारों जलाशयों की ओर अवश्य जाओगे, इसलिए मैंने जानबूझकर तुम्हें मना किया था। मैं चारों अप्सराओं के श्रापग्रस्त होने की कहानी जानता था और चाहता था कि चारों अप्सराएँ किसी प्रकार श्राप से मुक्त हो जाए, इसलिए मेरे योग बल द्वारा ही चारों अप्सराओं ने तुम्हारे स्वप्न में आकर तुमसे अपने छुटकारे की विनती की थी। लेकिन ऋषिवर, आपने इस कार्य के लिए मुझे ही क्यों चुना? क्योंकि मैं आपकी सुरवीरता के बारे में जानता था और आप ही इस दुष्कर कार्य को कर सकते थे। तब देवल ने ऋषि से कहा, ऋषिवर, मैं मदालसा से विवाह करना चाहता हूँ, आप हमें आशीर्वाद दीजिए। भगवान तुम दोनों की जोड़ी बनाए रखे। तत्पश्चात वे दोनों ऋषि से विदा लेकर विजयनगर लौट आए। वहाँ पहुँचते देवल सीधे धर्मगुरु जयेंद्र के पास पहुँचे। कहो राजन, क्या अपना कार्य पूरा कर आए? हाँ धर्मगुरु, मैं स्वप्न में दिखाई दी चारों सुंदरियों को संकट मुक्त कर आया हूँ। राजन, हमें तो पहले विश्वास था कि आप अपने कार्य में सफल होकर लौटेंगे। धर्मगुरु, उन चारों सुंदरियों में से एक जिसका नाम मदालसा है, से मैं विवाह से मैं उससे विवाह करना चाहता हूँ। यह तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन वह सुंदरी कौन है और इस समय कहाँ है? धर्मगुरु, वह सुंदरी इस लोक की नहीं है क्या? हाँ धर्मगुरु, वह इंद्रलोक की अप्सरा है और मैं उसे अपने साथ विजयनगर ले आया हूँ। ठीक है राजन, जब अप्सरा मदालसा को आप अपनी पत्नी बनाने के बारे में सोच ही चुके हैं तो मैं इसमें रोड़े नहीं अटकाऊंगा। तब धर्मगुरु को प्रणाम करके देवल वहां से चला गया। लेकिन धर्मगुरु सोच में पड़ गए। इस पृथ्वी के वासियों ने जब जब स्वर्गलोक की अप्सराओं से विवाह किया, तब तब वे मुसीबतों में फंसे हैं। राजा देवल भी अप्सरा मदालसा से विवाह करना चाहते हैं, इस विवाह से उनका भी अनिष्ट होने वाला है। पर राजा देवल पर इस समय मेरे समझाने का कोई प्रभाव नहीं होगा, इसलिए चुप ही लगाना ठीक है। उचित समय में, उचित लगन में राजा देवल एवं मदालसा का विवाह संपन्न हो गया। भगवान, मुझे आगामी घटने वाली घटनाओं का भान है, फिर भी आपसे प्रार्थना कर रहा हूँ कि इस विवाह के पश्चात राजा देवल पर किसी प्रकार की आंच न आने पाए। तब राजा देवल मदालसा के साथ सुखपूर्वक रहने लगा। मदालसा, जब से तुम मेरे जीवन में आई हो, मेरा जीवन और अधिक खुशहाल हो उठा है। मदालसा देवल की इस प्रकार की बातें सुनकर शर्मा कर रह जाती थी। एक दिन मदालसा ने देवल को सूचना दी, महाराज, आप कुछ माह पश्चात पिता बनने वाले हैं, क्या सच? हाँ महाराज। हो मदालसा, तुमने तो यह बड़ी अच्छी खबर सुनाई है। उचित समय पर मदालसा ने एक सुंदर पुत्र को जन्म दिया।
मदालसा अपने पुत्र का नाम हम केवल रखेंगे। आपको जो भी नाम अच्छा लगे वही नाम रखिएगा महाराज। युवराज के जन्म पर राज्य में खूब खुशियाँ मनाई गई। इस प्रकार हँसी खुशी दिन बीत रहे थे कि एक दिन पहरेदार ने आकर देवल को सूचना दी, महाराज, महल के द्वार पर सुबह से एक आदमी अनशन किए बैठा है, वह आपसे मिलना चाहता है। जाओ उसे हमारे पास लेकर आओ। कुछ देर बाद ये अनशनकारी आदमी राजा देवल के सामने था। कौन हो तुम? राजमहल के द्वार पर तुम अनशन किए क्यों बैठे हो? महाराज, मेरा नाम जय वर्मा है। पहले मैं इस नगर का धनवान व्यापारी था। एक बार मुझे व्यापार में बहुत घाटा हुआ, जिसके फलस्वरूप मेरे पास कुछ नहीं बचा। मैं एकदम धनवान से दरिद्र हो गया। तब कर्जदारों का कर्ज चुकाने के लिए मुझे अपनी सारी संपत्ति के साथ साथ अपनी हवेली भी बेचनी पड़ी। उसी हवेली के साथ एक छोटा सा कमरा और थोड़ी सी ज़मीन थी, जिस पर मेरी पत्नी मेरी अनुपस्थिति में खेती करके आराम से अपनी गुजर बसर कर सकती थी। इसलिए मैंने वह कमरा और थोड़ी सी ज़मीन नहीं बेची। उसे पत्नी को दे मैं धन कमाने के उद्देश्य से परदेश चला गया। बीस साल पश्चात जब थोड़ा बहुत धन कमाकर मैं वापस विजयनगर लौटा तो मेरी पत्नी वहाँ न थी। मैंने किसी प्रकार अपनी पत्नी की खोज की, वह फटे चिथड़े पहने हुए थी। और तुम्हारी पत्नी की हालत कैसे हुई? तुम तो उसके जीवन निर्वाह के लिए कमरा और थोड़ी सी ज़मीन छोड़ गए थे। महाराज, यही प्रश्न जब मैंने अपनी पत्नी से पूछा तो उसने रोते रोते मुझे बताया कि जीवन निर्वाह के लिए जो ज़मीन मैं उनके पास छोड़ गया था, वह उसने उस वह उससे उस साहूकार ने छीन ली थी, जिसने बीस वर्ष पहले मेरी हवेली खरीदी थी। महाराज, पत्नी की बात सुनकर मुझे बहुत गुस्सा आया। मैं न्याय मांगने न्यायालय में गया। वहाँ भी उस साहूकार ने न्यायाधीश को रिश्वत देकर उसे अपने पक्ष में कर लिया, जिससे न्यायाधीश ने मुझे झूठा साबित कर दिया। तब मैं आपके पास आया हूँ महाराज। मैंने आपकी न्यायप्रियता के बहुत चर्चे सुने। आप कृपा मेरा भी न्याय कीजिए। और आप जब तक मेरा न्याय नहीं करेंगे, मैं अनशन पर ही बैठा रहूँगा और अपनी जान दे दूँगा। ओ जय वर्मा की बात सुनकर देवल सोच में पड़ गया। उसने जय वर्मा से पूछा, उस साहूकार का क्या नाम है जिसे तुम जिसे तुमने अपनी हवेली बेची थी? महाराज, उसका नाम धनपति है। सुनकर देवल चौका, धनपति साहूकार तो प्रधानमंत्री देवधर का साला है। जी महाराज, हम अभी धनपति को बुलाकर इस बारे में पूछताछ करते हैं। महाराज, अब मुझे आप ही का सहारा है। फिक्र न करो जयवर्मा, हम तुम्हारे साथ अवश्य ही न्याय करेंगे। देवल ने उसी समय सेवक को बुलाकर आदेश दिया, साहूकार धनपति को इसी समय बुलाकर हमारे पास लाओ। जो आज्ञा महाराज। कुछ देर बाद इस साहूकार धनपति राजा देवल के सामने उपस्थित था। महाराज, सेवक को कैसे याद किया? धनपति जयवर्मा तुम्हारी शिकायत लेकर आया है। क्या जयवर्मा की बात सच है?
जयवर्मा मेरे खिलाफ क्या शिकायत लेकर आया है महाराज? तब देवल ने विस्तार पूर्वक धनपति को जयवर्मा की शिकायत के बारे में बताया। देवल की बात सुनकर धनपति ने कहा, यह झूठ बोल रहा है धनपति ने कहा, महाराज, यह बात ठीक है कि बीस वर्ष पूर्व मैंने जयवर्मा से उसकी हवेली खरीदी थी। हवेली के साथ साथ एक छोटा कमरा और थोड़ी सी खेती योग्य ज़मीन भी थी। वह भी मैंने हवेली के साथ साथ ही जयवर्मा से खरीदी थी। यह झूठ बोल रहा है महाराज। महाराज, आपके सामने में, आपके सामने मैं झूठ बोलने का साहस कैसे कर सकता हूँ? अच्छा धनपति, तुम्हारे पास हवेली को विक्रय करने का विक्रय पत्र तो होगा ही। उसे देखने पर सारी बात का पता चल जाएगा। तुम इसी समय वह विक्रय पत्र लेकर आओ। महाराज, क्षमा करे, वह विक्रय पुत्र, विक्रय पत्र तो दस वर्ष पूर्व ही दीमकों ने चट कर लिया। ओह। धनपति की बातों से पता चलता है कि यह साफ़ झूठ बोल रहा है और सीधी तरह से कुछ नहीं बताएगा, इसलिए मुझे अब युक्ति से काम लेना होगा। अगले पल वह धनपति की उंगली की ओर इशारा करते हुए बोला, धनपति, तुम्हारी अंगूठी बहुत खूबसूरत है, क्या मैं इसे देख सकता हूँ? क्यों नहीं महाराज? धनपति ने तत्काल ही अंगूठी उतार कर देवल को दे दी। तत्पश्चात धनपति और जयवर्मा, तुम इसी कक्ष में रुको, मुझे कुछ काम याद आ गया है, उसे निपटा कर मैं अभी आता हूँ। कहकर देवल तेज़ी से कक्ष से निकल गया। उसने कक्ष से निकलते धनपति, उसके कक्ष से निकलते धनपति गुर्रा कर जयवर्मा से बोला, तो तू मेरी शिकायत लेकर महाराज के पास आया, याद रख मैं तुझे यहाँ से भी न्याय नहीं मिलने दूँगा। धनपति, मैं आसानी से तेरा पीछा छोड़ने वाला नहीं हूँ, मुझे आशा है यहाँ मुझे उससे न्याय मिलेगा मिलेगा। इधर कक्ष से बाहर आकर देवल एक सेवक को धनपति की अंगूठी देकर बोला, तुम इसी समय धनपति साहूकार के घर चले जाओ, वहाँ साहूकार के खजांची को यह अंगूठी दिखाकर कहना कि धनपति ने व्यापारी जयवर्मा की जो हवेली खरीदी थी उस हवेली का विक्रय पत्र दे दो। उससे कहना राजा देवल उस हवेली को खरीदना चाहते हैं। जो आज्ञा महाराज। उस अंगूठी को लेकर सेवक धनपति के खजांची के पास पहुँचा और उसे अंगूठी दिखाते हुए बोला, साहूकार धनपति इस समय राजमहल में महाराज के पास हैं। साहूकार धनपति ने उस हवेली का विक्रय पत्र मंगवाया है जो हवेली बीस वर्ष पहले उन्होंने व्यापारी जयवर्मा से खरीदी थी। सेवक ने देवल के कथनानुसार सारी बातें खजांची से कह दी। सारी बात जानकर, तुम बैठो, मैं अभी वह विक्रय पत्र निकाल कर देता हूँ। खजांची ने खोज कर वह विक्रय पत्र सेवक को दे दिया। सेवक ने वह विक्रय पत्र लाकर देवल को सौंप दिया। तब देवल ने उसे उस विक्रय पत्र को खोल कर पढ़ा। धनपति, यह उस हवेली का विक्रय पत्र है जिसे तुमने जयवर्मा से खरीदा था। क्या? धनपति का मुँह सफेद पड़ गया। धनपति, विक्रय पत्र में साफ साफ लिखा कि जयवर्मा ने तुम्हें केवल हवेली बेची है, तुमने उसके एक कमरे और जमीन पर नाजायज कब्जा किया हुआ है। सुनकर धनपति की गर्दन झुक गई। धनपति, तुमने जयवर्मा के साथ तो धोखाधड़ी की ही, साथ ही हमारे से भी झूठ बोला, इसका दंड हम तुम्हें अवश्य देंगे।
देवल ने उसी समय सैनिकों को बुलाकर आदेश दिया, सैनिकों, इस धूर्त साहूकार को ले जाकर कारागार में बंद कर दो। सैनिकों ने आज्ञा का पालन किया और धनपति को ले जाकर कारागार में बंद कर दिया। तत्पश्चात विक्रय पत्र को फाड़ते हुए देवल जय वर्मा से बोला, आज से हम तुम्हें तुम्हारी हवेली, हमें, हम तुम्हें तुम्हारी पुरानी हवेली वापस लौटा रहे हैं। महाराज, मैंने जैसा सुना था आपको वैसा ही पाया। आप सचमुच ही न्याय न्यायी राजा हैं। जयवर्मा खुश होकर चला गया। दूसरी ओर जब प्रधानमंत्री देवधर को धनपति के कारागार में बंद होने की सूचना मिली तो वह दौड़ा दौड़ा देवल के पास आया। महाराज, आपने मेरे साले धनपति को कारागार में बंद कर दिया। देवधर जी, तुम्हारा साला होने के साथ साथ धनपति एक अपराधी भी है। उसने अपराध किया है, इसलिए दंड तो उसे मिलेगा ही। महाराज, ऐसा न करे और धनपति को छोड़ दे, वरना सारे राज्य में मेरी बड़ी थू थू होगी। प्रधानमंत्री देवधर जी, एक धूर्त आदमी का पक्ष लेते हुए तुम्हें शर्म आनी चाहिए। इसी समय हमारे सामने से चले जाइए। प्रधानमंत्री देवधर अपमानित सा वहाँ से चला आया। वह अपमान की ज्वाला में जलता हुआ सोच रहा था, राजा देवल ने मेरा अपमान किया है, मैं देवल से इसका बदला अवश्य लूँगा। इस घटना के दूसरे दिन ही जब राजा देवल भोजन करके उठा, आ देवल चकराकर भूमि पर गिर पड़ा। यह देखकर मदालसा चौंकी, यह महाराज को क्या हो गया है? तुरंत राजवैद्य को बुलाया गया। उसे उसने देवल की नाड़ी देखते ही कहा, महाराज तो स्वर्ग सिधार गए हैं। क्या? मदालसा देवल की मृत्यु का समाचार पाकर हतप्रभ सी रह गई। मदालसा इंद्र का स्मरण करते हुए विलाप करने लगी। बुहु देवराज देवराज इंद्र, यह क्या अनर्थ हुआ? मेरा सुहाग उजड़ गया। देवराज इंद्र, पृथ्वी पर आकर मेरी सहायता करो। अगले पल वहाँ इंद्र प्रकट हुए। मदालसा रो नहीं, राजा देवल को हम कुछ नहीं होने देंगे। इंद्र ने आगे बढ़कर मृत देवल के शरीर को स्पर्श किया। ऐसा करते देवल ने आँखें खोल दी। मुझे क्या हुआ था मदालसा, जो तुम इस प्रकार घबरा रही हो? स्वामी, आप ठीक तो हैं? महाराज, आप अपने शत्रु के षड्यंत्र का शिकार हो गए थे। मेरा शत्रु कौन है? मेरा शत्रु देवराज इंद्र। महाराज, प्रधानमंत्री देवधर आपके शत्रु हैं। इन्होंने ही आपके भोजन में विष मिलवाया था। उसी विष मिले भोजन को करके आपकी मृत्यु हो गई थी। ओ देवधर, तुम तो आस्तीन के सांप निकले। देवल ने क्रोध में भरकर तलवार म्यान से निकाली और आ एक ही बार में देवधर की गर्दन कटकर पृथ्वी पर जा गिरी। तत्पश्चात इंद्र ने देवल से कहा, राजन, इस विश्वासघाती का वध करके आपने उचित ही किया है। तब मदालसा व देवल को आशीर्वाद देकर इंद्र अदृश्य हो गए। इस घटना के पश्चात बहुत वर्षों तक राजा देवल ने विजयनगर पर राज किया। उसके शासन काल में उनकी प्रजा बहुत सुखी थी। वह राजा देवल की प्रशंसा करके नया गाती थी। समाप्त दोस्तों, बहुत अच्छी कहानी थी। जरूर लाइक सब्सक्राइब करना और कमेंट में ज़रूर बताना कैसी लगी।